हेलो फ्रेंड्स, वेरी गुड मॉर्निंग, मैं हूँ अभधुबे फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग कच्छा बारा के फिजिक्स के पार्ट फाइब वीडियो देखेंगे इस वीडियो में हम लोग वैद्विद दीदरू के काड़ कितना वैद्विद छित्र उत्पन्न होता है अच्छे स्थती में, निरच्छे स्थती में और किसी भी बिंदु पर इन तीनों का हम लोग फार्मूला प्राप्त करेंगे इसके पहले चार पार्ट वीडियो में हम लोग ने आवेश के बारे में, आवेश के गुड के बारे में, आवेश के प्रकार के बारे में और मूल आवेश के बारे में पढ़ लिया है पार्ट 2 वीडियो में हम लोगों ने कुलाम का नियम, शदिश्वरोप और अध्यार ओपड का शिधान्त क्या होता है वो पढ़ लिया है पार्ट 3 वीडियो में वैद्युद छेत्र, वैद्युद छेत्र के तिवता और वैद्युद बल्रेखाय क्या होती है वी पढ़ लिया है पार्ट 4 वीडियो में वैद्युद दिधरू क्या होता है वैद्युद दिधरू पर कितना बल्यूगम आगुण कारे करता है और वैद्वित दिद्रू को घुमाने में कितना कारी किया जाता है जब ये एक समान वैद्वित छेतर में रखा हो और वैद्वित दिद्रू की स्थिती जूजा कितनी होती है ये हम लोगों ने पढ़ लिया है अब हमें पढ़ना है कि वैद्वित दीध्रू के कारण अच्छी निरच्छी और किसी भी बिंद पर कितना वैद्वित दीध्रू के कारण उत्पन वैद्वित छेत्र intensity of electric field due to electric dipole ठीक है मतलब वैद्वित दीध्रू के कारण कितना वैद्वित छेत्र उत्पन होता है हमें अब निकालना है तो इसमें हमें तीन condition में पढ़ना है एक अच्छी स्थिती में दूसरा निरच्छी स्थिती में और तीसरा किसी भी बिंद पर तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे अच्छी स्थिती में तीक है अच्छी स्थिती में वैद्वित दीध्रू के कारण कितना वैद्वित छेत्र उत्पन होगा तो इसमें जो आपका पहला heading है वो है in axial position अच्छी है इस्थिती में ठीक है हमने आपको इसके पहले वाले वीडियो में वैदित दीदरू के बारे में बताया था वैदित दीदरू क्या होता है जब दो समान परिमार के आवेश किन्तु वीपरीव प्रकित के एक दूसरे से बहुत अल्पदूरी पर रख दिये जाए तो इस निकाय को कहा जाता है वैदित दीदरू हमें क्या निकालना है वैदित दीदरू के कारड कितना वैदित छेत्र उ विस हो और दूसरा आपका प्लस क्यों आवेश हो यह दोनों आवेश एक दूसरे से अतिस्चव दूरी पर रखे हो हम जानते हैं इन दोनों आवेश ओ सोँ की बीच की दूरी है वहưởng लोग माल लेते हैं 2L है तो दोनों आवेसों के 20 के दूरी की तरा है्ं अब आमाल लेते हैं इसके अच्षमें ऐस थिति का मतलब होता है कि जो इलेक्रिक डाइपॉल है इस इलेक्ट्रिक डाइपॉल के अच्षमें अच्षमें मतलब इस मिन्दू पर कहीं भी आपको वैद्यू छित्की तिविता निकालना है अगर इलेक्ट्रिक डाइपोल इस प्रकार से दिया रहता है तब इसके अच्छ का मतलब हो जाएगा कि इस जो ये लाइन मिल रही आपको इसके अच्छ पे कहीं पी वैद्यू छित्की तिविता तो अच्छी स्थिती का मतलब होता है कि उसके अच्छ में रहना चाहिए मतलब उसी लाइन में प्रकार से समझे तो रहना चाहिए तो हमें क्या निकालना है अच्छी स्थिती में तो यहाँ पे देखते हैं माल लेते हैं जो अच्छी इस्तिती होगा वह कुछ इस प्रकार से होगा माल लेते हैं यहां पे एक प्व Selbst earnest P है इस प्वklär पर हमें वैद्यत छेट्र की तेवर्दा को निकालना है हम लोग जानते हैं कि वैद्यत दियद्रु मेें कोई भी दूरी आप पी जाती है वह मध्ध विंदू से मापी जाती है तो हम लोग माल लेते हैं कि यह जो point O है यह इस द्वीध्रू का मध्ध विंदू है मध्ध विंदू का मतलब है अगर यह 2L दूरी होए यह पूरी दूरी कितना आपने लिया है 2L तो ये वाली दूरी कितना हो जाएगा L हो जाएगा ये वाली भी दूरी कितना हो जाएगा L हो जाएगा ठीक है अब देखिए इस O से P के बीच की दूरी हम लोग माल लेते हैं R O से P के बीच की दूरी कितना माल लेते हैं R यानि कि यहां से यहां तक की बीच की जो दूरी है वो हमने R ले लिया है अब इसे माल लेते हैं यह A है यह आपका B है ठीक है अब देखिए O से P के बीच की दूरी कितना है R O से B के बीच की दूरी कितना है ये वाली दूरी L है अब हमें निकालना है B से P के बीच की दूरी कितना होगी ठीक है यहां से यहां तक की दूरी कितना होगी तो टोटल दूरी है R इतना दूरी है L तो इस पूरे में से अगर इतना घटा दे इस पूरे में से अगर इतना घटा दें तो हमें ये वाली दूरी नहीं मिल जाएगी तो पूरा कितना है R ये वाली दूरी कितना है L तो R-L ठीक है R-L कहां से कहां तक दूरी है कहेंगे कि B से P के बीच की दूरी प्लस Q आवेस से बिन्दू P के बीच की दूरी आपका R-L है अब हमें देखना है कि यह – QAV से P के बीच की दूरी देखें यहां से यहां तक की दूरी कितना है O से P के बीच की दूरी कितना है R है O से A की बीच की दूरी कितना है L है तो इतना YL है और इतना आपका R है तो टोटल दूरी कितना हो जाएगा R प्लस L ठीक है R प्लस L तो figure आप समझ गए होंगे लंबाई भी समझ गए होंगे जो length लिया जा रहा है वक किस प्रकार से लिया जा रहा है हमें क्या करना है P बिंदू पर वैद्यूत छेतर की तिवरता को निकालना है ठीक है अच्छा माइनस क्यू आवेस की करना जो वैद्यू छेतर की दिशा होती है वह क्या होती है वैद्यू छेतर की तिवरता होती है वह माइनस क्यू आवेस की और होती है ठीक है माइनस Q आवेस के कार जो वैद्यूच्षित्र का मान है वह कितना है एवन है प्लस Q आवेस के कार जो वैद्यूच्षित्र की तेवरता होती है उसकी जो दिशा होती है वह प्लस Q आवेस से दूर की और होती है तो दूर की और होती है तो मतलब इस दिशा में होगा वैद्यू छेत्र की दिशा है वह द्वीदरू की ओर है और वैद्यू छेत्र की तिव्टा माल लेते हैं क्या है एवन है अब हम लोग आगे देखते हैं सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे माइनस Q आवेस के कारण उत्पन वैद्यू छेत्र माइनस Q आवेस के कारण उत्पन वैद्यू छेत्र वैद्यूत छेत्र तो माइनस Q आवेस के कारण जो उत्पन वैद्यूत छेत्र है आपने क्या माल लिया है E1 इस E1 का मान कितना होगा इस E1 का मान होता है 1 अपान 4 पाई एपसाइलन 0 वैद्यूत छेत्र वाले वेडियो में हमने देख लिया है 1 upon 4 pi epsilon 0 q के बटे दूरी तो minus q आवेस से इसके बीच की दूरी कितना है बिंदू p के बीच की दूरी इन दोनों के बीच की दूरी कितना है r plus l तो r plus l का whole square शमीकर नमबरी ठेक है ये कैसे आया minus q हम formula जानते है 1 upon 4 pi epsilon 0 into q upon आपका r square होता है तो यहाँ पे जो r का मान है वह कितना है r plus l है तो क्या हो जाएगा r plus l का whole square इसी प्रकार से plus q आवेस के कारण जो वैद्यूत छेत्र होगा उसका मान कितना होगा plus q आवेस के कारण वैद्यूत छेत्र उत्पन वैद्यूत छेत्र का मान कितना होगा उत्पन वैद्यू तो छेत्र प्लस Q आवेस के करण आपने जो वैद्यू छेत्र लिया है उसका मान कितना है A2 है ठेक है तो A2 बराबर आपका हो जाएगा 1 अपान 4 पाई एपसाइलेंस 0 Q के बटे दूरी दूरी क्या हो जाएगा कहेंगे कि प्लस के वावेस से बिंदू P के बीच की दूरी कितना है R-L है तो दूरी का वर्ग यानि R-L का वर्ग समीगण नंबर 2 अब देखिए E1 और E2 में कौन बड़ा है E1 और E2 में कौन बड़ा है यहाँ भी 1 अपान 4 पाई एपसाइलेंस 0 है यहाँ भी आपका 1 अपान 4 पाई एपसाइलेंस 0 है यहाँ भी Q है यहाँ भी Q है जो हर है यहाँ पे R-L का होली स्क्वार है और यहाँ पे जो आपका हर है वह R-L का होली स्क्वार है तो यहाँ पे जो भाग दिया जा रहा है वह बड़े से दिया जा रहा है जब बड़े से भाग देंगे तो मान आएगा वह क्या आएगा छोटा आएगा यहां पर जो भाग दिया जा रहा है R-L यानि कि छोटे से दिया जा रहा है और जब आप भाग छोटे से देंगे तो मान जो आएगा वह क्या आएगा बढ़ा आएगा तो इसमें बड़े से भाग दे रहे है तो मान छोटा, किसका मान छोटा आएगा E1 का इसमें छोटे से भाग देरें तो मान बड़ा मान इसका बड़ा बड़ा आएगा E2 का यानि कि E2 का जो मान है वह greater than है E1 के मान से E2 का मान क्या हो गया E1 के मान से जादा हो गया मान किसका जादा हो गया E2 का तो जो वैद्धू छित्र परडामी वैद्यू छित्र की जो दिशा होगी वह किस दिशा में होगा E2 की दिशा में होगा ठीक है ये माइनस क्यू आवेस के काड़ बिंदू P पर वैद्यू छित्र के दिवता है और ये वाला आपका प्लस Q आवेस के काल बिंदू P पर वैद्यू छेत्र केते परता है अब हमें बिंदू P पर परडामी वैद्यू छेत्र निकालना है बिंदू P पर परडामी वैद्यू छेत्र परडामी वैद्यू छेत्र परडामी केसा निकलेगा परडामी निकालने के लिए हम लोग बड़े में से छोटे को क्या करते है घटा देते हैं परडामी ऐसे निकलता है बड़े में से छोटे को घटा देंगे तो आपका जो E आएगा E2 का मान कितना है E2 का मान है आपका 1 upon 4 pi epsilon 0 Q के बटे R minus L का whole square minus E1 E1 का मान कितना है यहाँ पे 1 upon 4 pi epsilon 0 into Q के बटे R plus L का whole square ठेक है अब देखिए ठेक है यहाँ से कुछ इस प्रकार से इन दोरों में क्या चीज़े कामन है इस वाले में भी आपका 1 upon 4 pi epsilon 0 है यहाँ भी 1 upon 4 pi epsilon 0 है यहाँ भी Q है यहाँ भी Q है तो हम लोग क्या कामन कर ले रहे है 1 upon 4 pi epsilon 0 के साथ Q को भी कामन कर ले रहे है ठेक है Q यहां भी है Q यहां भी है तब बचेगा क्या पहले वाले में आपका बचेगा 1 upon R minus L का whole square minus है minus लगा दिया उसके बाद दूसरे में क्या बचेगा 1 upon R plus L का whole square ठीक है अब देखिए इसको solve करते हैं यह पराबर Q का गुड़ा 1 में कर देते हैं तो Q बटे 4 pi epsilon 0 अब इसको solve करते हैं solve करेंगे तो कैसे होगा कहेंगे कि LCM लेकर के solve कर देते हैं तेरिया गुड़ा करा देते हैं इसका इसमें गुड़ा इसका इसमें गुड़ा और नीचे वाले का नीचे वाले में गुड़ा तो R प्लस L का होल स्क्वार का गुड़ा वन में होगा तो क्या होगा R प्लस L का होल स्क्वार माइनस है माइनस लगा दिया R माइनस L के होल स्क्वार का गुड़ा वन में होगा तो कितना हो जाएगा R-L का whole square और इसके बाद भटे करेंगे तो यहाँ पर आपका R-L का whole square गुड़ा करा देते हैं into R-L का whole square ठेक है? कुछ है इस परकार से अब इसको हम लोग क्या करेंगे E ब्राबर Q upon 4 pi epsilon 0 है into देखे A plus B का whole square है तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा A square plus B square plus 2R-L ठीक है? A square मतलब R का square B का square मतलब L का square 2A भी मतलब 2R-L minus है minus लगा दिया उसके बाद R-L का whole square तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा आपका A square R का square plus B square L square minus 2R-L ठीक है? उसके बाद बटे अब देखिए इसको कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं यहाँ भी square है यहाँ भी square है तो इसे हम लोग क्या लिख सकते हैं? R minus L उसके बाद R plus L और यहाँ पे आपका square हो जाएगा ठीक है? अब आगे देखते हैं E पराबर आपका हो जाएगा Q upon 4 pi epsilon 0 R square प्लस L square यह पूरा लिख लेते हैं प्लस 2 R L अब देखिए minus का गुड़ा इस प्लस में होगा तो minus हो जाएगा तो minus R square bracket तोड रहे हैं ठीक है? फिर minus का गुड़ा प्लस में होगा minus L square minus का गुड़ा माइनस में होगा प्लस हो जाएगा 2 R L यहाँ पे बटे आपने एक फार्मुला पढ़ा है एक ब्रैकेट में A minus B दूसरे ब्रैकेट में A plus B तो क्या हो जाता है? फार्मुला आपने पढ़ा होगा एक ब्रैकेट में A minus B दूसरे ब्रैकेट में A plus B तो यह आपका हो जाता है A square minus B square यानि की R का square minus L का square उसके बाद देखें यहाँ पे भी squares इन सब का square बचा है तो यहाँ पे total का square हो जाएगा यहाँ पे क्या बचेगा यह बराबर आपका बच जाएगा Q upon 4 pi epsilon naught 2rl कितना हो जाएगा 4rl ठीक है 4rl के बटे कितना हो जाएगा R square minus L square का whole square ठीक है यहाँ तक समझ में आ गया होगा अब देखें इधर आप लोग इसे फटाक से नोट कर लीजे हम लोग इसे रफ करते हैं ठीक है आप लोग वीडियो पॉस्ट करकी इसे जो है नोट कर लीजेगा हम लोग इसे रफ करना है ठीक है तो इसके आगे देखते है क्या होगा देखें हमने कहां तक निकाला है यह बराबर क्यू अपान फॉर पाई एपसाइलन जीरो फॉर आरियल अपान आर स्क्वार माइनस L स्क्वार का whole स्क्वार अब देखिए जो आर का मान है ठीक है आर का जो मान है वह बहुत ज्यादा बड़ा है एल के मान से ठी है जो द्वीद्रू होता है द्वीद्रू में जो आपकी दूरी होती है वह बहुत कम होती है और यह जो आर है यानि जिस बिंदू पर हमें वैद्यूच्षित की तिप्रता निकाल ली है वह दूर है तो जो आर का मान है वह बहुत ज्यादा बड़ा है एल के मान से तब बत ज्यादा छोटा है जब L स्क्वाइर बहुत ज्यादा छोटा है तो L स्क्वाइर को R स्क्वाइर की तुलना में छोड़ देंगे ठीक है L स्क्वाइर को क्या करेंगे R स्क्वाइर की तुलना में छोड़ देंगे जब आप L square को छोड़ देंगे तो बचेगा क्या यहां से देखिए L square को हमें छोड़ देना है तो बचेगा क्या E बराबर आपका बचेगा Q upon 4 pi epsilon 0 या epsilon 0 4 R L L square को छोड़ देते हैं तो क्या बचेगा R square R square का square ठीक है R square का square अब देखिए इबराबर आपका क्या हो जाएगा Q upon 4 by epsilon naught 4 r yl के बटे r e square का square करेंगे r के power 4 ये वाला r e से कड़ जाएगा नीचे आपका कितना बचेगा 3 बचेगा देखिए एक आरे कर से कड़ जाएगा 3 आरभी भी बचाए तो e बराबर आपका हो जाएगा Q upon 4 by epsilon naught इंटू देखिए 4 को लिख दे रहे हैं दो गुडे 12 बटे r q ठीक है क्यों ऐसा लिख रहे हैं आगे हम लोग देखते हैं इधर भी आप लोग नोट कर लिजेगा इधर का भी हम लोग रफ करते हैं एक दब easy है mathematical है अगर आप लोग एक बार दो बार लगाएंगे तो इसे easily कर लेंगे के बल नार्मल mathematics है अब देखिए इसको हम लोग क्या कर रहे हैं किस प्रकार से लिख रहे हैं इसको हम लोग लिख रहे हैं e बराबर देखिए q into 2 यह लिख दे रहे है वान अपान फूर पाई epsilon not लिख दे रहे हैं इसको अलग कर दिया अभी q बजा है सबसे पहले इस दो को लिख दे रहे हैं दो को लिख दिया अब देखी इस Q को लिख रहे है Q into अब इस 2L को लिख रहे है ठीक है 2L को लिख दिया बटे कितना है R Q है किस प्रकार से लिखा सबसे पहले 1 upon 4 pi epsilon को हमने क्या कर दिया अलग लिख दिया यहाँ पे उसके बाद इस 2 को लिख दिया यहाँ पे फिर Q गुडे 2L लिख दिया और बटे में आपका R Q है R Q हो गया आप जानते हैं वैद्य दिद्रू आगुड की परिवासा से Q into 2L का मान कितना होता है Q into 2L का मान वैद्य दिद्रू की परिवासा से P होता है तो 2P upon R Q यहीं आपका अच्छी इस्थिति में उत्पन वैद्यूत छेत्र का मान होता है ठीक है वैद्व दीद्रू के कारण अच्छी स्थिती में उत्पन वैद्व छेत्र ए कामान वन अपान फोर पाई एपसाइलन जीरो गुड़े टूपी अपान आर क्योब होता है। इसकी जो दिशा होगी वह क्या होगी द्वीद्रू से बाहर की और होगी। क्योंकि आपने देखा जो ईटू है वह जादा है जब ज्यादा है तो दिशा भी उसी की होगी। और ईटू की दिशा क्या है बाहर की और है तो इसकी दिशा क्या हो जाएगी। बाहर की ओर हो जाएगी तो अच्छी स्थिती में E बराबर 1 अपान 4 पाइफसालन 0, 2P अपान RQ आता है वैद्यूद्चेत की तिवरता का मान ठीक है इसे आप लोग नोट कर लीजे इसके बाद हम लोग देखेंगे निरच्छी स्थिती में अब हम लोग देखेंगे निरच अच्छी इस्थिती में उत्पन वैद्यूत छेतर की तिवरता ठीक है यह वाला जो था वो था अच्छी इस्थिती में कितना वैद्यूत छेतर उत्पन नहुआ है इजी था केवल मैथमेटिकल है आप एक बार दो बार इसे लगाएंगे इजली आप सॉल्व कर लेंगे इंपोर्टेंट है एक्जाम में भी आता है ठीक है अब एक बार दो बार अगर कुछ भी समझ में ना आया हो तो बेडियो को रिवस करके देखिए यह इजली आपको समझ में आ जाएगा अब जो नेक्स्ट एडिंग है वह हमें निकालना है नेराची इस्थिती में ठीक है नेराची इस्थिती में क्या निकालना है वैद्वित छेत्र की दिवरता ठीक है किसके कारण वैद्वित दीद्रू के कारण नेराची इस्थिती में तो जो नेक्स्ट एडिंग है आपका निरच्छी इस्थिती में, दूसरा पॉइंट, इन एक्वाटोरियल पोजीशन, एक्वाटोरियल पोजीशन, ठीक है, तो जो नेक्स्ट एडिंग है वह है, वैद्यु दिधरू के कारण निरच्छी इस्थिती में उत्पन वैद्यु च्छेत्र की तिव्ता सबinta अबuste q कोई how अगर इस दोनों आवेश के मध्य बिंदू पर टिक के इन दोनों आवेशों के मध्य बिंदू पर हम लंब डाले रहे जब आप इस पर लंब डालेंगे तो लंब बद जो दूरी होगी उसके किसी भी बिंदु पर जो वेद्यु छ्षित्र की दिवता होगी उसे हम कहेंगे निरच्चि यह बिंदु पर एक लंबवत रीखा खीजिए लंब अरधक रेखा खिजिए तब उसके किसी भी बिंदू पर जो वैद्यूत छेतर की तेवता होगी उसको कहेंगे निरच्छी ये इस्थिती में वैद्यूत छेतर की तेवता तो चलिए इसका फेगर हम लोग बनाते हैं निरच्छी ये इस्थिती में कैसे होगा तो सबसे पहले माल लेते हैं दो आवेश हैं एक आपका plus Q आवेश है, दूसरा आपका minus Q आवेश है, ठीक है, दो आवेस हैं जो कि समान परिमार के हैं, ये दोनों आवेस एक दूसरे से 2L दूरी पर रखे हुए है, ठीक है, दोनों आवेसों के 20 की दूरी कितना है, 2L दूरी है, माल लेते हैं जो O है वह इसका मदधविन्दू है यह जो point है वह क्या है? इसका मदधविन्दू है यह माल लेते हैं आपका A है, ये B है, ये आपका O है अब हम सपोस करते हैं कि यहाँ पे वैद्दूत छेत की तेवरता हमें निकाल ली है यह जो point है वह point P है ठीक है तो हम लोग क्या करेंगे इस minus Q आवेस से इस P को मिला देते हैं plus Q आवेस से P को मिला देते हैं और इस पर क्या करेंगे लंब डाल देंगे कुछ इस प्रकार से ठीक है क्यों कि ये वाली भूजा ये वाली भूजा दोनों क्या होंगी बराबर होंगी क्यों बराबर होंगी क्यों कि इसको लम आरधक कर रहा है मतलब दो बराबर भागों में बाट रहा है तो ये वाली भूजाएं और ये वाली भूजाएं क्या होंगी बराबर होंगी हम जानते ह कि बराबर हुजाओं के सामने के कोड भी बराबर होते हैं तो इसके सामने का कोड अगर यह ठीटा है तो इसके सामने का भी कोड क्या हो जाएगा ठीटा हो जाएगा ठीक है अब माल लेते हैं प्लस माइनस क्यू आवेस के कार्ड माइनस क्यू आवेस की कार्ड जो प्तुपं हुआ है माल लेते है a1 है और इसकी जो दिशा होती है वा क्या होती है मायनस Q आवेस के ही ओर होती है और इस आवेस से दूर मतलब कुछ इस दिशा में तो यह आपका इधर है इटू आपका इधर है अब ये बताई ये वाला कोड कितना होगा ये वाला कोड ये वाला कोड आपका हो जाएगा टू ठीटा कैसे बहिस कोड प्रमे से त्रिफूज के बहिस कोड प्रमे से बहिस कोड प्रमे कहता है कि ये देखे इस त्रिफूज के लिए बहिस कोड है तो इस कोड का जो मान होगा अंतह सुदूर दोनों कोड के योग के बराबर होगा तो यह कोड ठीटा यह कोड ठीटा दोनों को योग कर देंगे तो कितना जाएगा तू ठीटा जाएगा तो इसका जो मान होगा इस पूरे कोड का जो मान होगा वह कितना होगा तू ठीटा होगा तो इसका जो पड़ामी होगा इन एक देखिए वैद्वित दीध्रू के समानतर होगा तो निरच्छी इस्तिती में जो वैद्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित् आपस में बराबर है तो इनके अगर यह दूरी निकालेंगे तो यह भी आप्टोमेटिक वही होगा तो इसको निकालेंगे कैसे कहेंगे कि इसको लिगालने के लिए हम लोग यूज करेंगे पाइथागोरस प्रमे ठीक है पाइथागोरस प्रमे क्या कहता है देखे पाइथागोरस प्रमे समकोड त्रिभूज में लगता है हम लोग जानते है कि यह एक लम डाले है तो यह कैसा त्रिभूज हो गया समकोड त्रिभूज हो तो यहफाली कितना हो जाएगा i1 हो जाएगा तो SHE हो जाएगा थिक है तो यह आपका कुछ इस परकार से फिकर बनेगा अब हमें क्या निकालना है यह वाली थूरी तो sorts لिए क्या है पी इस संकॐस falar क्या है करड़ है ठीक है तो करड़ का स्क्वाइर यानि कि पी ए का स्क्वाइर इस एक्वल टू कितना हो जाएगा लंब का स्क्वाइर पाइथा गुरुस्पन में कहता है करड़ का स्क्वाइर इस एक्वल टू लंब का स्क्वाइर प्लस आतार का स्क्वाइर तो लंब कौन P A को अगर लेंगे यहां से तो यह work में है तुछ अंडरूर्व stimulate में हो जाएगा यानी R square plus L square हो जाएगा ठीक है तो A से P के 20 की दूरी कितना आगी आ R square प्लस L square ये भी दूरी कितना होगा R square plus L square ठीक है दोनों दूरीयां बराबर हैं दोनों भुजाएं बराबर हैं दोनों भुजाओं के ठीक सामने वाले कोड भी क्या होंगे बराबर हो जाएंगे ठीक है ये अगर कोई पूछेगा कोड बराबर क्यों है तो आप कहेंगे ये भुजा इस भुजा के बराबर है जब भुजाएं बराबर है तो किसी त्रिभू समान बुझाओं के सामने के कोड भी बराबर होते हैं अतर इसके सामने का ये वाला कोड इसके सामने का ये वाला कोड दोनों बराबर होते हैं अगर आपसे कोई पूचता ये कोड टूठी टा कैसे हो गया तो कहेंगे कि बहिस कोड प्रमे से त्रिपूजों के बहिस कोड प्र हो जाएगा टू ठीटा हो जाएगा अग इसी त्रिभूस में हम लोग क्या कर रहे हैं कॉस्ट ठीटा का मान निकाल ले रहे हैं लिए रहे नहог तो कॉंस ठीटा परावर क्या होता है界 बेस्किव्डेभेsto आधार बते लंब आधार कितना है एल है ठेक है देखें आधार मतलब यह वाली एल है बते कर्ड कर्ड कितना है यह वाली भूजा अंडरूड आरे स्क्वायर प्लस यहल स्क्वायर शमीगर नमबर 1 अब इसके आगे हम लोग देखते हैं धेखे हम लोग क्या कर रहे है माइनस कीयू आवेस के कारड़ बेंदू P पर 96 तकी तीवरता कितना होगा माइनस कीयू आवेस के कारड़ www. aconteukkot तो तो माइनस क्यू आवेस की कारड़ जो बैद्छ छीत की ते बता होगी, वहाँ आपने माना है E1, वहाँ माइनस क्यू आवेस की और होगा, दिसा, E1 का मान कितना होगा, वन अपान फोर पाई एपसाइलें नॉट इंटू क्यू के बटे दूरी, दूरी कितना है r² plus square करड़ी में है अब करड़ी में r² plus yl² का square करेंगे तो square करेंगे तो मान कितना हो जाएगा वहीं हो जाएगा 1 upon 4 pi epsilon 0 q square कर देंगे तो करड़ी हड़ जाएगा r² plus yl² शमीकण नमबर दो इसी प्रकार से प्लस Q आवेस के कारण उत्पन वैद्यूत छेत्र देखें प्लस Q आवेस के कारण जो उत्पन वैद्यूत छेत्र है वह आपने माना है E2 E2 का विमान कितना होगा 1 अपान 4 पाई एपसालन 0 इंटो Q के बटे दूरी तो plus q आवे से p के बीच की दूरी कितना है वही है under root में r square plus y square का formula में आपका work होता है work कर दिया तो इसका मान कितना हो जाएगा 1 upon 4 pi epsilon 0 q square करेंगे तो ये करड़ी हड जाएगा r square plus y square समीकर नमबर 2 अब देखें यहां से हम लोग क्या देख रहे है e1 का मान कितना है 1 upon 4 pi epsilon 0 q r square plus y square e2 का भी मान कितना है 1 upon 4 pi epsilon 0 q q upon r square plus y square अतर यहां से आपका e1 बराबर क्या आगया e2 आगया अब हमें क्या निकाला है किसका परड़ामी कितना होगा ठीक है बिंदु P पर परड़ामी वैद्यूत छेत्र की तिवरता निकालना है बिंदु P पर परड़ामी वैद्यूत छेत्र परड़ामी वैद्यूत छेत्र देखे minus q आवेस के कार जो वैद्यूत छेत्र कारे कर रहा है वह इजदिसा में plus q आवेस के कार जो value छितकार कर रहा है वह इस दिसा में तो जो resultant होगा वह इस दिसा में होगा और आप जानते हैं कि अगर दो आवेश एक दूसरे से theta code पर बने हो A है B है अगर ये दो vector है दूसरे से theta code पर है तो इनके वीज का जो resultant होता है वह इस formula से निगाला जाता है A square plus B square plus 2AB cos theta ये formula है इसी formula से E का जो मान होगा वह कितना हो जाएगा कहेंगे कि E1 का square plus E2 का square plus 2E1 E2 cos theta हो जाएगा लेकिन यहाँ पर जो code है दोनो वेक्टरों के बीच का जो code है वर 2 theta है तो यहाँ पर क्या करेंगे 2 theta कर देंगे देखा है E1 E2 बराबर है E1 E2 क्या है बराबर है तो E2 के अस्थान पर हम लोग क्या लिख सकते है E1 ही लिख सकते है तो E बराबर आपका क्या हो जाएगा E1 square E2 के अस्थान पर क्या लिख दे रहे है even क्यों क्योंकि दोनों देखें यहां से even e2 आपस में बराबर है तो even के अस्थान पर e2 लिख सकते है e2 के अस्थान पर even तो e2 के अस्थान पर हम लोग even लिख रहे हैं यहाँ e2 है यहाँ भी even cos 2 theta ठेक है उसके बाद e का मान कितना हो जाएगा even square even square 2 even square even का गुड़ा even में होगा even square हो जाएगा cos 2 theta हो जाएगा ठेक है अब देखे इसके आगे क्या करते हैं हम लोग e बराबन लिखेंगे यहाँ पर देखिए दोनों में even square common है यहाँ भी even square है यहाँ भी even square है even square को common कर लेते हैं तो यहाँ क्या बचेगा 2 plus 2 cos 2 theta और देखे even square बाहर निकल जाएगा even हो जाएगा अंदर क्या बचेगा 2 plus 2 cos 2 theta cos 2 theta का एक फार्मूला होता है ठीक है हम लोग जानते है cos 2 theta बराबर आपका होता है फार्मूला है cos 2 theta बराबर 2 cos square theta minus 1 ठीक है यह एक फार्मूला है तो इसी फार्मूले का उप्योग करेंगे cos 2 theta बराबर 2 cos square theta minus 1 ठीक है इस दो का अंदर गुडा करा देते हैं even हो जाएगा 2 plus 2 का गुडा 2 में होगा 4 cos square theta minus 2 2 2 से cancel बचेगा क्या e बराबर आपका even 4 cos square theta e बराबर आपका क्या हो जाएगा even 4 क्या हो जाएगा 2 cos square theta क्या हो जाएगा cos theta ठीक है तो e का मान कितना आगया even गुडे 2 cos theta इसके आगे हम लोग इधर देखते हैं आप लोग इसे note कर लीजिए note कर लीजिए वीडियो को पॉस करके आगे हम लोग देखते हैं इसके आगे ठीक है जो even का मान होगा वो कितना हो जाएगा सॉरी समीकर नमबर 1 यहाँ पर हमने लिखा था cos theta का मान समीकर नमबर 1 यहीं पर कहीं पर लिखा गया था ठीक है देखे क्या है टू है तो टू लिख दिए cos theta cos theta का मान कितना है यल के बटे अंडर रूड में L square प्लस R square ठीक है यहाँ पर आपका आगया अब देखे इसको हम लोग रफ कर देते हैं इसके आगे देखते हैं इबराबर आपका हो जाएगा 1 upon 4 pi epsilon 0 Q का गुड़ा 2L में होगा Q into 2L चले एक लाइन में लिख देते हैं Q into 2L यहाँ पर देखे R square प्लस L square है और यहाँ पर करडी में R square प्लस L square है यानि कि R square प्लस L square का गुड़ा करडी में R square प्लस L square चो हो रहा है तो इसको अब लोग कुछ इस प्रकार से लिख सकते है R square प्लस L square गुड़े करडी में R square प्लस L square है उसको घात एक बटा दो लिख सकते है गुड़ा में घात आपस में जुड़ जाएंगे तो जब घात जुड़ जाएंगे तो मान कितना जाएगा तो दोनों को घात को जोड़ेंगे तो R square प्लस L square के घाते तो इसका इसमें गुड़ा करेंगे तो मान कितना आएगा इतना आएगा डारेक्टली हम लोग लिख रहे है R square प्लस L square के घाते तीन बटा दो ठीक है अभी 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 अच्छी स्थिती में हमने क्या पढ़ा हमने पढ़ा कि जो R का मान है वो बहुत बड़ा है L के मान से तब R square का मान भी और बड़ा हो जाएगा L square के मान से अतर L square को R square की तुलना में छोड़ देंगे ठेक तो लना में छोड़ देंगे क्यों छोड़ देते हैं इसके पहले हम लोग देख चुके हैं छोड़ देंगे देखें L स्क्वाइर को क्या कर रहे हैं छोड़ दे रहे हैं तो E का मान कितना हैगा 1 upon 4 pi epsilon 0 Q into 2 L कितना हो जाएगा P L स्क्वाइर को छोड़ देंगे तो R स्क्वाइर के घाते 3 बटा 2 ये दो इसका कर जाएगा E बराबर कितना हो जाएगा 1 upon 4 pi epsilon 0 P के बटे R Q तो निराची स्थिती में जो वैद्यू छितर का मान होगा वह आएगा आपका E is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 गुडे P upon R Q ठीक है और इसकी जो दिशा होगी वह plus Q आवेश से minus Q आवेश की और होगी वह इस दीद्रू के क्या होगा समानतर होगा ठीक है तो आप लोगी से डोट कर लिजे तो अच्छी स्थिती और निराच्छी स्थिती में वैद्यू छेत्र का कितना मान होगा इसे हम लोगों ने निकाल लिया है अब हमें निकालना है कि वैद्यू दीद्रू के कारण किसी भी बिन्दू पर ठीक है अट एनी पॉइंट किसी भी बिन्दू पर वैद्यू छेत्र का कितना मान होगा तो किसी भी बिन्दू पर वैद्यू छेत्र का मान निकालने के लिए हमें अच्छी स्थिती और निराच्छी स्थिती का ग्यान होना चाहिए बिना इसके हम लोग इसका मान नहीं निकाल पाएंगे, ठीक है, तो हमने अच्छी स्थिती और निरच्छी स्थिती में वैद्यूत छित्र का मान निकाल लिया है, अब निकालना है किसी भी बिंदू पर वैद्यूत छित्र का मान, ठीक है, किसी भी बिंदू पर, ठीक, तो कि किसी भी बिन्द पर यानि at any point at any point वैद्यॡद दिद्रू के कारण किसी भी बिन्द पर वैद्यॡद छेत्र का मान कितना होगा किसी भी बिन्द पर वैद्यॡद छेत्र की तिवर्टा निकालने के लिए सबसे पहले आपको figure बनाना जरूरी और figure को समझना Z Ihnen है इसका सबसे important figure ही है अगर आप figure easily समझ जाएंगे तो इसे तुरंत solve कर लेंगे तो चले figure समझते हैं कोई दो आवेश है ए माइनस क्यू आवेश है यह दोनों प्लस क्यू आवेश है दोनों आवेश एक दूसरे से कुछ दूरी पर रखे है माल लेते हैं दोनों विश्वों कीबीच की दूरी 12 है यह इसका मालनते मद्विल है यह आपका बी अख्यका टीक है माल लेते हैं इस बिन्दू पर हमें वैदू छितर का मान निकालना है । यह जो pupी बिन्दू है यह न तो अच्छी स्थिती अगर इस अच्छ पे तो अच्छी स्थिति इसके मद्ध बिन्दु पर डाले गए लंब पर होता तो निरच्छी स्थिति न इसके अच्छी स्थिति में है नहीं निरच्छी स्थिति में है तो इस बिन्दु P पर वैद्धि उच्छे तरका कैसे मान निकालेंगे अब हम लोग जानेंगे चले P को से मिला देते हैं यह दूरी माल लिते हैं वह R है यह दूरी कितना है माल लिया आन्म रहे है यह जा tahu से और यह प्लस क्यू आविश में सुरी प्लस क्यू आवश है अब दोनों आवेश वय्दित दीध्रू का नर्मान कर रहे हैं तोھ एक वयंदित extend ौ त इसके जो दिशा होती है माइनस q आवेश से प्लस q आवेश की उर उती है तो जो वड़ी दिद्रू आप्वेश से प्लस q आवश की और होगा ये एक सदिस्रास्ज है इसको हम लोग दो भागों में बाड़ेती है ठीक है इसको दो भागों अममाल लेते ये वाला जो कोड है वा कितना है ठीटा है इस P को दो भागों में बाड़ दे रहे हैं इस P को दो भागों में बाटेंगे तो माल लेते हैं कुछ इस प्रकार से हमने बाड़ दिया अच्छा आप थोड़ा समझिए कि अगर कोई वेक्टर है ये माल लेते हैं वेक्टर A है इस साइन ठीटा होता है ठीक है देखिए जिसके साथ ठीटा लगा रहता है जिसके साथ ठीटा लगा रहता है उसको कॉस लेते हैं इसके साथ ठीटा लगा है तो कॉस ठीटा ले लिए यहां पर देखिए ठीटा किसके साथ लगा है इस वाले के साथ तो यह वाला क्या हो जाएग स्वाइब को भाग रहे तो पी को सलेगा तब यह क्या हो जाए गा जिसके साथ ठीटा नहीं लगा है मैं हो जाएगा सबसे पहले यहां पर क्या हम ने देखा कि माइनस क्यू आभेस जो वा इसकी दिशा माइनस क्यू आवेस से प्लस क्यू आवेस क्यूर हो रही है अब इन दोनों आवेसों को हमने दो भागों में बाड़ दिया यह वाला जो भाग हमें मिला है वह पी कॉस ठीटा मिला है यह वाला जो भाग मिला है वह पी साइन ठीटा मिला है अब यहां पर हमें क् कलपना कीजिए, इस वाले भाग को हमने थोड़ा सा पीछे बढ़ा दिया, तेक है, इसको, यहां से, यहां से हमने पीछे बढ़ा दिया, तब यह जो P कॉस्ठीटा है, P कॉस्ठीटा के कारड, इसके कारड यह वाला जो बिंदु है, इसके कारड यह वाला जो बिंदु है, वह अच्छी स्थिती में है की नहीं देखे इस पी कोस्थीटा के कारड़ अगर वैद्यू उच्छत की तेवर्ता निकालना है तो किस अच्छी स्थिती में होगा नहीं इसी के अच्छ में है अब इस वाले लाइन को अगर हम लोग बढ़ाते हैं ऐसे यहाँ पे तो पी साइन ठीटा के कारड़ अगर इस बिंदू पर निकाले वैद्यू उच्छत की तेवर्ता पी पर पी साइन ठीटा के कारड़ तो देखिए यह क्या है इस पर लंब है ठीक है इस पर जब लंब है तो यह क्या हो जाएगा निरच्छी स्थिती में हो जाएग यानि कि P cos theta के कारण जो बिंदू P पर वैद्यू च्छेतर की तिवरता होगी वह अच्छी स्थिती में होगी P sin theta के कारण जो बिंदू P पर वैद्यू च्छेतर की तिवरता होगी वह निरच्छी स्थिती में होगी ठीक है, P sin theta के कारण जो वैद्यूच्यत की तेवरता होगी वद निरच्छी स्थिती में होगी, देखें, ये वाली line, इस वाली line पे क्या है, लंब है, जब लंब होता है, तो लंब वर्थक कि किसी बिन उपर वैद्यूच्यत की तेवरता निरच्छी स्थिती को बताती है, अब जो P cos theta है, अच्छ में है, उसी line में है, तो अच्छी स्थिती में हो गई, अब हम लोग जानते हैं, कि जो अच्छी स्थिती में वैद्यूच्यत की तेवरता होती है, वह बाहर की उर होती है, तो यहाँ पे जो वैद्यूच्यत की तेवरता होगी, वह बाहर की उर यह वाला P-sinee theta करक किसके है निचाफि Hahahioittichate ऐस निचाफित्ति के लिचाफिति को होती है वह द्वीधु के समान्तर होती है तो यह वाला जो द्वीधु है इसकर समानतर तो इसकर समानतर बतलब यह टिक है अब देखिए यह लंबवत होगा इस पर तो यह वाला जो कोड़ हो जाएगा वह कितना हो जाएगा नाइनटी टिग्री हो जाएगा ठीक है यह वाला कोड़ कितना हो जाएगा नाइनटी अब यहाँ पे पी कॉस्ट टीटा के कारण वैद्धिच्छेट की तिवरता इवन इस दिसा में कर रहा है और पी वीडियो को एक बार फिर से रिवर्स करके देखिए आपको कुछ समझ में आ जाएगा चलिए अब हम निकालते हैं वैद्यू छेत की तेवरता कामान कितना होगा अब चलिए हम लोग फार्मूला प्राप्त करते हैं ठीक है तो सबसे पहले हम लोग क्या कहेंगे कि पी कारण जो वैद्यू छेत्र है पी पर वह किस कारण है अच्छी इस्थिती में अच्छी इस्थिती में बिन्दु पी पर वैद्यू छेत्र की तिवरता तो P cos theta के कारण आपने क्या माना है even किस इस्तिती में है अच्छी इस्तिती में अच्छी इस्तिती में वैद्यूद छेत किते बता कितना होगा 1 upon 4 pi cos sorry 4 pi epsilon 0 यहां पर देखिये आपने जो फार्मूला पढ़ा है वह पढ़ा है 1 upon 4 pi epsilon 0 2p upon r cube ठेक है P क्या था वैद्यूत दीधरू आघुड था यहां पर जो वैद्यूत दीधरू आघुड है वह P cos theta है देखिये पी बैद्यू दिद्रू आगुड था उसको हमने दो भागों में बाढ़ दिया तो बैद्यू दिद्रू आगुड यहाँ पर क्या है पी कॉस्ट थीटा है तो यहाँ पर क्या लिखेंगे पी के अस्थाम पर पी कॉस्ट थीटा लिखेंगे पी साइन ठीटा के कारण निराच्छी बिंदू पीपर वैद्यूत छेत्र की तिवता अभी अभी आपने क्या पढ़ा कि निराच्छी स्थिती के कारण जो वैद्यूत छेत्र की तिवता यहां पे जो वैद्यूत दीद्रू आगुड है यहां पे जो वैद्यूत दीद्रू आगुड है वह कितना है पी साइन ठीटा है तो इस पी के अस्थान पे हम लोग क्या रखेंगे पी साइन ठीटा हमने माना कितना है e2 है तो e2 ब्रावर आपका 1 upon 4 pi epsilon 0 P sin theta बटे R q शमीकर नमबर 2 अब देखिए हमें बिन्दु P पर परडामी वैद्धू छेत्र निकालना है ठेक है बिन्दु P पर परडामी वैद्धू छेत्र है तो परडामी वैद्धू छेत्र कैसे निकलेगा अभी अभी जैसा हमने निकाला निरच्छी स्थिती में कैसे e बराबर under root e1 square plus e2 square plus 2 e1 e2 cos theta तो इन दोनों के 20 का कोड़ कितना है 90 तो यहाँ पर कितना लिखेंगे 90 टेक तो e बराबर आपको कितना हो जाएगा e1 square plus e2 square plus 2 e1 e2 cos 90 का मान 0 तो यह इसको पूरा कर देगा 0 तो बचेगा क्या अंदर e1 e2 square plus e2 square देखें इसका 0 में गुणा होगा तो पूरा क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा तो इसके आगे हम लोग पान रखेंगे इवन e2 का तो e बराबर कितना है e बराबर है आपका अंडरूड में e1 का माने हाँ से 1 upon 4 pi epsilon 0 2p cos theta 2p cos theta के बटे r cube देखें e1 का square है तो इस पूरे का क्या होगा square होगा plus कितना है e2 का square तो e2 का मान कितना है 1 upon 4 pi epsilon 0 P sin theta यानि की P sin theta के बटे r cube ठेक r cube square है तो इसका भी क्या कर देंगे square कर देंगे अब e बराबर देखें 1 upon 4 pi epsilon 0 का square कामन है इसमें भी है इसमें भी है देखें 1 upon 4 pi epsilon 0 का square 1 upon 4 pi epsilon 0 का square कामन है और क्या कामन है देखें P भी कामन है P भी कामन है square है तो square कामन हो जाएगा और r cube यहाँ पे देखें इसमें भी है इसमें भी है तो दोनों में कामन कर लेते हैं ठेक तो देखें सबसे पहले 1 upon 4 pi epsilon 0 इसमें भी है 1 upon 4 pi epsilon 0 इसमें भी है दोनों में common है लेकिन square है दोनों में तो square के रूप का common करेंगे तो 1 upon 4 pi epsilon 0 का whole square common कर लिया यहाँ पे भी p है square तो p का square हो जाएगा यहाँ भी p है इसमें भी याणि दोनों में p है यहां यहां इस्क्वाइर है तो इस्क्वाइर तो पी स्क्वाइर को कामन कर लिया उसके बाद देखे बटे आर्क्यू यहां है बटे में आर्क्यू यहां भी है तो दोनों में आर्क्यू का square भी common है तुसे भी common कर लिया अब बचा क्या बचा क्या है यहाँ पे वाला 4 पाई अप्सालन 0 common कर लिया P common कर लिया RQ common कर लिया तो 2 cos theta का 2 cos theta का whole square और यहाँ पे क्या बचा है sin theta का whole square ठीक अब देखें इनको करड़ी में से बाहर लेकर आते हैं तो square है करड़ी में से बाहर आएगा तो single यानि कि 1 upon 4 pi epsilon 0 P square बाहर आएगा P R cube का square बाहर आएगा तो R cube अंदर क्या बचा है करड़ी में 2 cos theta का square करेंगे तो 2 का square करेंगे 2 cos theta का square है तो 2 का square करेंगे चार कॉस्ट टीटा का स्कॉयर करेंगे तो कॉस्ट स्कॉयर ठीटा प्लस आइन स्कॉयर ठीटा हो जाएगा ठीक अब देखिए यह बराबर यहां से वन अपन फूर पाई एप साइलन्स जीरो पी अपन आर क्योई यहां से देखिए हम एक फार्वुला जानते हैं फार्मूला आपका होता है sin square theta पराबर one minus cos square theta ये फार्मूला होता है यहाँ से आपका four cos square theta फार्मूला है तो फार्मूला के अस्तान मिलिग देते है यहां पे 4 काश स्क्वायर ठीटा है, यहां पे माइनस कॉस स्क्वायर ठीटा है तो 4 काश स्क्वायर ठीटा में से 1 काश स्क्वायर ठीटा घड़ जाएगा, तो मान कितना आएगा, e बराबर 1 upon 4 pi epsilon 0, p upon R cube, अंडरूर में लेके 4 में से 1 घड़ जाएगा, इस पहले 1 को लिख दे रहे है 1, 4 cos square theta में से 1 cos square घटेगा तो 3 cos square theta ठीक है तो E का मान कितना आ गया ये किसी भी बिंदू पर वैद्यू छित की तिवरता का मान इसी फार्मूले से निकाला जाएगा आपने अच्छी स्थिती में वैद्यू छित की तिवरता का मान कितना होता है वो भी निकाल लिया निरच्छी स्थिती में वैद्यू छित की तिवरता का मान कितना होता है वो भी निकाल लिया किसी भी बिंदू पर वैद्यू छित की तिवरता का मान कितना होता है यह आपका पूरा हो गया है ठीक है अब इसमें नियुमेरिकल है तो नियुमेरिकल हम लोग कुमार मित्तल की बुक से सारे जितने भी नियुमेरिकल है सभी को सॉल्व करेंगे ठीक है तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसी चैप्टर का जो भी नियुमेरिकल है सभी पढ़ना है numerical ठीक है तो next वेडियो में numerical पढ़ेंगे तब तक best of luck